आज का जो दूसरा मैच है वो गुजराइट टाइटेंस बसेज नकलव सुपर जाइन्स के बीच में पिछले मैच में हमारे कई सारे सब्सक्राइबर ने अच्छे खासे रोपेज जीते हैं अगर आप आज के मैच में हमारे दिये गई है टॉप फाइव ट्रमपिलर अपनी टीम में एड करते हैं तो आपकी भी टीम कमाल धमाल मचा सकती है सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ हैट टू हैड मुकाबले की तो अभी तक चार मुकाबले हुए हैं जीटी और नकलव में जिसमें चारों के चारों गुजराई टाइटन्स ने जीते हैं अब बात कर लेता हूँ पिच रिपोर्ट की तो ये जो मैच है वो इकाना किर्किट स्टेडियम नकलव में होने वाला है जो इसकी पिच है वो काफी ज़्यादा स्लो है बैट्समें और बॉलर्ट दोनों के लिए आपे मदद है 50-50 परसेंट चांस हैं बैट्समें और बॉलर्ट दोनों के लिए 169 रन का एबरेज इसकोर है मतलब ज़्यादा अच्छे कासे रन नहीं मनते हैं पिचले 12 जो बिकट गिरे हैं उसमें से 7 फास बॉलर्ट ने लिए और 5 इस्पिनर ने लिए अब बात कर लेते हैं टॉप बैट्समें की नकलव और जीटी के बीच में जब जब मैच हुआ है तो इन बल्लेवाजों ने सबसे ज़्यादा रन मनाए है तो पहला पिचले लिए तो पहला बात कर लेता हुआ है तो पहला जो ट्रम पिलियर साबित होगा वो कैन बिलियम सन क्योंकि ये जो पिच है वो काफी ज़्यादा स्लो है और कैन बिलियम सन बहुत ही समल के बल्लेवाजी करते हैं तो इनको आपको अपने टीम में लेना ही लेना और हो सके तो इनको अपना कैप्टन भी बनाना क्योंकि ये ही नकलो की इस पिच पे लंबी पारी खेलने वाले हैं जो दूसरा ट्रमपिले साबित होगा वो रासित खान जिनों अभी तक 157 ड्रीम 11 पॉंट दिये हैं और इस पिच पर ये दो से तीन बिकेट निकाल के देंगे क्योंकि ये जो पिच है वो इस्पिरन्स के लिए काफी जादा मददगार है जो तीसरा ट्रमपिले साबित होगा वो केल लाहॉल जिनों अभी तक 193 ड्रीम 11 पॉंट दिये हैं और 91 फीसिती नकलो की इस सिलो पिच पे ये रन बनाएंगे बनाएंगे तो इनको अपनी टीम का बाइस कैप्टन भी बनाना है चोथा जो ट्रमपिले साबित होगा वो निकोलस पूरण जिनों अभी तक 270 ड्रीम 11 पॉंट दिये हैं और 90 परसेंट ये नकलो की पिच पे रन बनाएंगे तो इनको भी आपको अपनी टीम में लेना ही लेना है पाँचमा जो ट्रमपिले साबित होगा वो सुमन गिल जिनों अभी तक 237 ड्रीम 11 पॉंट दिये हैं और नकलो की इस पिच पे ये भी जवर्जस पॉंट में रहने वाले हैं तो इनको भी आपको अपनी टीम में लेना है ये थे हमारे टॉप 5 ट्रमपिले अगर आपको